अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken buns की रेसिपी। आज हम बंस तैयार करेंगे, वो भी without oven, बगैर ओवन आज हम बंस तैयार करेंगे और फिर उस पर हम स्टफिंग करेंगे चिकन की। आपकी मर्जी, आप किसी भी चीज़ से उसकी स्टफिंग कर सकते हैं, चाहे वो वेजिटेबल्स हो चाहे वो एग्स हो। मैं इस वक्त चिकन से उसकी स्टफिंग करूंगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की रेसिपी। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल बटन है वो भी दबा दीजिए। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। चलिए फिर इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसका आटा गूंद लेते हैं। आटा गूंदने के लिए यहाँ पर हमने 2 कप मैदा लिया है, यानी पर्पस फ्लोर, 2 tbsp चीनी है, 2 tbsp dry milk powder है, ½ टीस्पून नमक है, 1 टेबलस्पून इंस्टेंट यीस्ट है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो चुका। अब 1 कप कुनकुने गर्म पानी से इसको हम गूंद लेंगे, यानी हल्का गर्म पानी है। अगर आप चाहें तो पानी की जगह पर दूध भी ले सकते हैं। ये आटा अच्छे से गूंद चुका है। अब इसमें 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाल रहे हैं। इसको मज़ीद हमने 1 से 2 मिनट और गूंदना है। ये हमने गूंद लिया, ये आटा तैयार है। अब इसमें 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाल रहे हैं। चारों तरफ से हम इसके लगा लेंगे। आप किसी भी रैपर से या ढक्कन से इसको आप कवर कर दीजिए। अब आप इसे 2 घंटे के लिए किसी भी गर्म जगह पर इसको रख दीजिए ताकि ये आटा अच्छे से फूल के राइस हो जाए, डबल हो जाए। अब हम 2 घंटे के बाद इसको देखेंगे। 2 घंटे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं आटा कितने अच्छे से फूल के डबल हो चुका है। अब हम इसे एयर निकाल लेंगे। ये हमने इसकी एयर निकाल ली। अब ये बंस बनने के लिए तैयार है, रेडी है। अब जिस भी बर्तन में आपने इसको बनाना हो उसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लीजिए। मैं इस वक्त पैन में बनाऊंगी, इसलिए मैं पैन को ग्रीस कर रही हूँ ऑयल से। 2 टेबलस्पून यहाँ पर मैंने ऑयल डाला है। अब आटे के हम छोटे छोटे से बॉल बना लेंगे।
ये आप देख सकते हैं 2 कप मैदे के अंदर हमारे 5 बॉल तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे ढक के तकरीबन 30 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये और मज़ीद फूल के डबल हो जाएं। यहाँ पर आप एक बात का ख्याल रखिएगा, जब आप इस तरीके से बंस बना लें तो आप उसको तकरीबन 30 से 35 मिनट का टाइम और दीजिए। आप डायरेक्ट इनको बनाकर बेक करने के लिए मत रखिएगा, वरना ये सख्त बनेंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। और जो हमें नरम और अच्छे बाजार वाले बंस चाहिए वो टेक्सचर नहीं आएगा इसका, इसलिए मैं इसको 30 से 35 मिनट का टाइम दूंगी। इतने हम बंस की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम चिकन बोनलेस लिया था, उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के उसको बॉईल करके निकाल लिया और फिर उसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए। ये 2 कप श्रेडेड चिकन है। एक हमने हरी प्याज ली है, उसका वाइट वाला हिस्सा हमने इस तरह छोटा छोटा कट कर लिया और ग्रीन वाला हिस्सा हमने अलग इस तरीके से कट कर लिया। 2 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन है। एक शिमला मिर्च ली है, उसको हमने छोटा छोटा कट कर लिया। 1 टेबलस्पून कुटी लाल मिर्च है, 1 टीस्पून काली मिर्च पाउडर है, 1 टीस्पून वाइट मिर्च पाउडर है, ½ टीस्पून नमक है, 2 टेबलस्पून सोया सॉस है, 2 टेबलस्पून सिरका है, 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल है और 1 कप हमने मायोनीज लिया है। सबसे पहले हम ऑयल डाल लेंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल रहे हैं। लहसुन को हमने ब्राउन करना है। ये ब्राउन हो चुका। अब इसमें हरी प्याज का वाइट वाला हिस्सा शामिल कर रहे हैं। अब इसको हम 1 से 2 मिनट मिक्स करेंगे। ये हो चुका। अब इसमें हम चिकन डाल रहे हैं। चिकन डालने के बाद इसको हमने 1 से 2 मिनट भूनना है। अब इसमें तमाम खुशक मसाले डाल रहे हैं। कुटी लाल मिर्च, काली मिर्च पाउडर, वाइट मिर्च पाउडर, नमक, सिरका, सोया सॉस, शिमला मिर्च और हरी प्याज का ग्रीन वाला हिस्सा। वाइट हिस्सा हम पहले ही शामिल कर चुके हैं और ग्रीन हिस्सा हम लास्ट में शामिल कर रहे हैं। ये हो चुका। इसको हम अच्छे से 2 मिनट मिक्स करेंगे। ये हो चुका। अब ये तैयार है। अब लास्ट के अंदर इसमें हम मायोनीज शामिल कर रहे हैं। मायोनीज डालने के बाद बस हमने इसको मिक्स करना है।
ये हो चुका। अब ये हमारी बंस की फिलिंग तैयार है, इसको हम एक तरफ रखते हैं। अब हम बंस को देख लेते हैं। तवे को हमने 5 मिनट पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। अब उसके ऊपर हम ये बंस पर रख रहे हैं। आप देख सकते हैं बंस कितने फूल के डबल हो चुके हैं, अच्छे से तैयार है, रेडी है बेक होने के लिए। अब हमने गैस को स्लो कर देना है और तकरीबन 15 मिनट के लिए इसको बेक होने के लिए रख देना है। यहाँ पर आप दो बातों का ख्याल रखिएगा। एक तो ये है कि आपने जिस बर्तन में भी बंस बनाए हैं उसको आप डायरेक्ट अप्लाई मत कीजिएगा, क्योंकि बंस बहुत जल्दी से नीचे से जल जाते हैं और कड़क हो जाते हैं। इनको थोड़ा सा टाइम लगता है बनने के लिए। आपने बनाना है, उसके नीचे कोई भी चीज़ आपने रखनी है और गैस को आपने स्लो पे कर देना है और ये आराम से तैयार हो जाएंगे, अंदर तक से बन जाएंगे। 15 मिनट हो चुके, हम देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से ये तैयार है, बन चुके हैं। अब हमने इसको ऊपर से थोड़ा सा कलर देना है, थोड़ा सा इसको ऊपर से भी बेक करना है, इसलिए हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे, फ्लिप कर देंगे। इसको हमने सिर्फ 5 मिनट के लिए ही रखना है। 5 मिनट हो चुके, ये आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से भी अच्छे से इसमें कलर आ चुका है और ये बहुत अच्छे नरम हमारे ये बंस बने हैं। इनको हम निकालते हैं। ये बंस हैं जिनको हमने अभी तैयार किया है। ये चिकन की फिलिंग है, केचप है जो हमने हस्ब ज़रूरत लेना है, 50 ग्राम ग्रेटेड मोज़रेला चीज़ है और 50 ग्राम ग्रेटेड चेडर चीज़ है। अब बंस को हम बीच में से इस तरह कट कर लेंगे ताकि इसमें हम फिलिंग भर सकें। ये सब कट हो चुके हैं। अब हम इसके एक एक हिस्से के ऊपर केचप लगा रहे हैं, मोज़रेला चीज़ लगा रहे हैं, चिकन लगा रहे हैं, चेडर चीज़ डाल रहे हैं।
अब हम इसे कवर कर देंगे। अब ये सब तैयार हैं। इसको हमने एक बार फिर पैन में रखकर तकरीबन 5 मिनट के लिए बेक करना है। ये हो चुके, ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे ये chicken buns तैयार हुए हैं। आप इनको घर में बहुत इजीली आसानी के साथ तैयार कर सकते हैं। बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है और बहुत साफ़ सुथरे तरीके से आप इनको घर में तैयार कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ ही बेल बटन है वो भी दबा दीजिए। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम अकाउंट पे फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इजाज़त दीजिए, बहुत बहुत दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए।